हेलो साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the MarketVerse में। आज एक बहुत ही बड़ी खबर आई है PVR और Inox company के मर्जर से रिलेटेड। तो आज के इस वीडियो में हम लोग मर्जर से जुड़ी हुई सारी डिटेल्स को कवर करेंगे, इसीलिए यह वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो साथियों, बात करते हैं PVR Inox merger के बारे में, यानी कि PVR लिमिटेड company और Inox लीजर लिमिटेड company के मर्जर के बारे में। तो जो सबसे बड़ी चीज़ है, यानी कि इन दोनों company के मर्जर के बाद नया नाम क्या होगा, तो नया नाम जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं वो हो जाएगा PVR Inox लिमिटेड। ठीक है फ्रेंड्स, PVR Inox लिमिटेड जो है वो एक नया नाम होगा इन दोनों के मर्जर के बाद। अब जो अगला चीज़ है जो हमारे दिमाग में आता है कि मर्जर होने के बाद मर्जर किस तरह से किया जाएगा Inox और PVR के शेयर्स को, क्योंकि Inox का जो प्राइस है वो लगभग साढ़े चार सौ रुपये का है और PVR लगभग अट्ठारह सौ रुपये की शेयर है। तो मर्जर हम लोग कर रहे हैं three shares of PVR for ten shares of Inox, ये दोनों को इक्विवेलेंट किया जा रहा है। और अजय बिजली सर को नया एमडी बनाया जाएगा इस नए मर्जर मर्ज्ड company का, यानी कि PVR Inox लिमिटेड जो नई company बनी है उसके नए एमडी अजय बिजली सर को बनाया जाएगा। और मर्जर के बाद जो Inox के प्रोमोटर्स हैं उनके पास लगभग 16.66% स्टेक होगा और PVR के प्रोमोटर्स के पास अप्रॉक्सीमेटली 10.62% स्टेक होगा। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि कितने स्क्रीन्स हैं Inox और PVR का, दोनों का मिला मिला करके। तो Inox अभी करंटली 675 स्क्रीन्स को ऑपरेट कर रहा है लगभग 160 प्रॉपर्टीज पर 72 सिटीज में, और PVR जो है वो 871 स्क्रीन्स को मैनेज कर रहा है अक्रॉस 181 प्रॉपर्टीज इन 73 सिटीज। तो फ्रेंड्स, इससे हम लोग समझ सकते हैं कि मर्जर के बाद यानी कि जो नई company बनेगी PVR Inox लिमिटेड, वो उसके पास लगभग 1546 स्क्रीन्स होंगे लगभग 341 प्रॉपर्टीज के ऊपर अक्रॉस 109 सिटीज में। और इसी के साथ यह लार्जेस्ट फिल्म एग्जीबिशन company बन जाएगी इंडिया के अंदर। तो बात करते हैं फ्राइडे का। तो फ्राइडे को हम लोगों ने देखा कि Inox और PVR दोनों के जो शेयर्स है वो अपर साइड में बंद हुए। मार्केट आधा परसेंट गिरा हुआ था, फिर भी ये दो company के शेयर्स ग्रीन में बंद हुए, Inox के 6% ऊपर और लगभग PVR के ढाई परसेंट ऊपर।
तो इस डील से फ्रेंड्स बात करें तो Inox को बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है। जैसा कि हम लोगों ने शुरू में ही बात किया कि Inox के 10 शेयर्स के बदले PVR के 3 शेयर्स इक्विवेलेंट होंगे, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली जो Inox का मर्जर प्राइस है वो है 550 रुपीज़, यानी कि अभी जो करंट प्राइस है उससे लगभग 17% ऊपर का मर्जर डील हुआ है। तो फ्रेंड्स इससे हम लोग समझ सकते हैं कि मंडे को जब मार्केट खुलेगा तो हम लोग अगर Inox का प्राइस नीचे खुलता है या फिर 1-2% ही ऊपर खुलता है जो फ्राइडे को जहां पर बंद हुआ था यानी कि 469 पर, तो हम लोग उसमें बाई ट्रेड ले सकते हैं। हमारा टारगेट, सबसे पहला टारगेट रहेगा 550 का। तो फ्रेंड्स अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल द MarketVerse को subscribe कीजिए। इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। Thank you.